अस्सलाम वालेकुम, my name is FAZAL WAHAB, you are watching my YouTube channel. Question number 6 आज हम करेंगे मॉडल पेपर 1 MATHEMATICS का CLASS IX के लिए। तो क्वेश्चन नंबर 6 है, find the distance between point P जो कि 2 3 इसके कोऑर्डिनेट्स हैं एंड Q जिसके कोऑर्डिनेट्स माइनस फोर एंड फाइव है, ठीक है। तो ये एक नया टॉपिक है जो कि पुराने वाली जो बुक थी उसमें शामिल नहीं थी, अभी उसके अंदर शामिल कर दी गई है। तो इसमें ये डिस्टेंस फार्मूला हम यूज़ करेंगे। क्वेश्चन नंबर 7 को सॉल्व कर लेते हैं। दो पॉइंट्स हैं, P टू थ्री है और Q माइनस फोर फाइव है, इसको सॉल्व कर लेते हैं। आ, हमारे पास जो पॉइंट P है क्वेश्चन नंबर 6 है, पॉइंट P हमारे पास 2 3 है और पॉइंट Q जो हमारे पास है वो माइनस फोर एंड फाइव है, माइनस फोर एंड फाइव, ठीक है। और हमें निकालना है डिस्टेंस निकालना है, क्या निकालना है? डिस्टेंस हमें मालूम करना है, ठीक है। तो डिस्टेंस के लिए जो फार्मूला होता है ना, पी क्यू, हम लिखेंगे पी क्यू, यानी ये लेंथ कितनी बनेगी, वो डिस्टेंस फार्मूला, ठीक है। वो क्या है कि x two minus x one whole square plus y two minus y one whole square और ये अंडर रूट। ये फार्मूला है डिस्टेंस फार्मूला। अगर आपके पास दो पॉइंट गिवन है तो उसका ये फार्मूला देखिए, इसमें एक्स वन आपके पास ये वाला एक्स वन है, ये वाई वन है, ये एक्स टू है, ये वाई टू है, ठीक है। ये दो पॉइंट्स हैं पी टू थ्री, ये एक्स वन वाई वन, ये क्यू का एक्स टू वाई टू। तो formula x two minus x one whole square plus y two minus y one whole square, ठीक है। ये फार्मूला होता है, डिस्टेंस फार्मूला कहते हैं उसको। अब आप ये वैल्यू पुट कर दीजिएगा। एक्स टू मेरे पास माइनस फोर है और एक्स वन मेरे पास टू है, ये माइनस फोर माइनस टू, ये माइनस फार्मूले के अंदर है और ये माइनस टू हो जाएगा, ठीक है। और ये whole square plus y two, y two is five, five, y one is three, तो माइनस ये minus y one, y one is three और ये होल स्क्वायर और ये अंडर रूट। इस तरह से ये minus four minus two minus six हो जाएगा whole square, five minus three is two square. अगर आप इसको माइनस सिक्स का स्क्वायर थर्टी सिक्स हो जाएगा, प्लस टू टू ज़ा फोर, ये अंडर रूट आपके पास आ रहा है, तो ये फोर्टी अंडर रूट आ जाएगा। Thirty six plus four is forty under root, ठीक है। अब इसमें से देखें कि कोई नंबर ऐसा है जिसमें से यानी हम स्क्वायर को निकाल सकते हैं, कोई नंबर। अगर आप इसको आ, कर देंगे एट फाइव ज़ा फोर्टी कर देते हैं मिसाल के तौर पर। ये रफली आप उसको ज़रा अंडरस्टैंड कीजिएगा कि इसमें से हम इसको सॉल्व कैसे कर सकते हैं। टेन फोर ज़ा फोर्टी या एट फाइव ज़ा फोर्टी भी कर सकते हैं। देखिए मैं इसको अगर तोड़ दूँ तो two multiplied by two multiplied by two, two two ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट फाइव ज़ा फोर्टी। इसमें देखिए ये एक स्क्वायर ये बन जाएगा, बाकी कोई स्क्वायर नहीं बन रहा। तो ये जो स्क्वायर बन रहा है, टू का स्क्वायर आ रहा है, उसका स्क्वायर अंडर रूट के साथ कैंसिल हो जाएगा, ये बाहर निकल आएगा, ठीक है। यानी मेरे पास ये इस तरह से मैं लिख सकता हूँ, पी क्यू जो मेरे पास आ रहा है वो ये टू का स्क्वायर आ रहा है, और चूंकि इसका कोई स्क्वायर नहीं है तो उसको आप टेन कर दीजिए, टू फाइव ज़ा टेन कर दे। अब मजीद उसके करने की ये तो ये टू बाहर निकल आएगा और ये अंडर रूट टेन अंदर रह जाएगा। ये डिस्टेंस यूनिट आप इसके लिए यूनिट लगा दीजिए, क्योंकि यहाँ पे यूनिट गिवन नहीं है कि सेंटीमीटर है या मीटर है या किलोमीटर है, तो आपने क्या करना है कि सिर्फ यूनिट लगाना है उसके साथ, ठीक है। तो ये सिंपल क्वेश्चन था, इसका आंसर आ गया। दो पॉइंट्स P और Q के दरमियान डिस्टेंस हम किस तरह से निकाल सकते हैं, डिस्टेंस फार्मूले की मदद से निकाल सकते हैं। ये डिस्टेंस फार्मूला अगेन मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। डिस्टेंस फार्मूला जो है वो क्या है कि यानी डिस्टेंस जो भी होगा आपके पास, that is equal to x two minus x one whole square plus y two minus y one whole square और ये अंडर रूट। इस तरीके से ये डिस्टेंस फार्मूला है। दो पॉइंट्स अगर आपके पास गिवन है, जैसे यहाँ पे हमारे पास दो पॉइंट गिवन थे, तो हमने डिस्टेंस फार्मूले की मदद से ये इन दोनों पॉइंट्स के दरमियान डिस्टेंस या लेंथ कितनी है वो हमने निकाल दी। Thank you.